Welcome back friends आज मैं फिर लेके आई हूँ आपके लिए एक न्यू वीडियो जिसे आप लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप मेरे channel all in one Ananya पर पहली बार आए हैं तो मेरे channel all in one Ananya को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, खाली बोतल को रीयूज करने का idea आपके कभी दिमाग में आया? मैंने तो इसका बहुत अच्छे से रीयूज किया और उससे बहुत सुंदर सा फ्लावर पॉट और नाइट लैंप बना डाला। इससे हमारे पैसों की भी बचत हो गई और इससे हमारा वेस्ट मटेरियल भी रीयूज हो गया। और ये सोफा देख रहे हैं ना आप? जानते हैं ना आप ये मैंने किससे बनाया है? और ये दाना, अरे वही जिसका टिक्की खा करके फेंक देते हैं, उसका यूज़ करके मैंने यहाँ बहुत सुंदर craft किया है। आप भी एक बार करके ज़रूर देखिए। और उसके लिए तो आपको मेरा वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। और मैं जानती हूँ आप तो पूरा वीडियो देखते ही हैं। मेरे साथ साथ आप भी घर का बहुत वेस्ट मटेरियल यूज़ करना जान जाएँगे। आप अपने दोस्तों को ज़रूर बताया करिए, ताकि वो भी ऐसे आइडियाज़ देख सके। दोस्तों, हम नए कपड़े खरीदते रहते हैं और पुराने कपड़ों का अंबार लगता जाता है। समझ भी नहीं आता इनका क्या करें। मैंने तो इसका रीयूज करके बहुत अच्छा सा वॉल डेकोर कर दिया। इससे हमारे पुराने कपड़े भी रीयूज हो गए और हमें बहुत सुंदर वॉल डेकोर बन करके भी मिल गया। दोस्तों, लोग पर्यावरण को बचाने के लिए क्या क्या नहीं करते हैं। मैंने तो दूध थैली का रीयूज करके सुंदर सुंदर चटाइयाँ बना ली। दोस्तों, और मैंने बोतल से और पुराने कपड़ों से एक बहुत अच्छा सा मॉप बनाया है, जिससे घर की साफ़ सफ़ाई बहुत अच्छे से हो जाती है और इससे पुराने कपड़े भी रीयूज हो गए। पुराने शादी कार्ड्स का रीयूज करके मैंने एक सुंदर सा फ़ोटो फ्रेम बना और इसका रीयूज कर लिया। इससे हमारे शादी कार्ड्स इधर उधर पड़े नहीं रहेंगे। इसी तरीके से मैंने यूज़ किए हुए दिए पुरानी पॉलीथिन, इसी तरीके से पुरानी ऑयल कैन और पुराने प्लास्टिक डिब्बे, न्यूज़पेपर, पुरानी बोतल्स और प्याज की बोरी से तो बहुत गजब की झाड़ू बना दी। दोस्तों, ये सब चीज़ें मेरे channel all in one Ananya पर आपको देखने को मिलता है कि ये मैंने कैसे बनाया। दोस्तों, ऐसा कोई घर नहीं है जिसमें झाड़ू ना होती हो। इसके बिना तो हम घर की साफ़ सफ़ाई की कल्पना भी नहीं कर सकते। अब तो बहुत सी कंपनियाँ भी झाड़ू बनाने लगी हैं और उनके दाम भी बढ़े हुए हैं। तो हमने सोचा क्यों ना हम भी घर के वेस्ट मटेरियल से झाड़ू बनाएँ। आप यकीन नहीं करेंगे कि कितनी अच्छी, कितनी सॉफ्ट झाड़ू बन करके तैयार हो गई। आप अपने फर्श को इससे बहुत इजीली साफ़ कर सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। ये झाड़ू हमने प्याज की बोरी, आलू की बोरी इस वेस्ट मटेरियल से बनाई है, जिसे आप दोबारा यूज़ नहीं करते होंगे। इससे हम वेस्ट मटेरियल को यूज़ भी कर लेंगे और हमारे पैसों की भी बचत होगी। ये झाड़ू देख करके आपके पड़ोसी भी पूछेंगे, ये झाड़ू आपने कहाँ से खरीदी? दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और मुझे पता है आप लाइक तो करेंगे ही। ये वीडियो आप अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनके भी पैसे बच सकें। अरे दोस्तों, मेरे घर में कुछ शादी के कार्ड्स, कुछ मेरे फ़ोटोज़ और कुछ न्यूज़ में सुंदर सुंदर फ़ोटो पड़े हुए थे। उन्हें संभाल कर रखना बहुत मुश्किल था। तब मैंने बहुत गजब का दिमाग लगाया। बस मैंने एक मिठाई का डिब्बा लिया और उस खाली डिब्बे के कुछ सर्किल काट लिए और जो हमने फ़ोटोज़ इकट्ठा किए थे उनको चिपका दिया। मैंने कुछ स्टेप्स बनाई और उन्हें सुंदर सुंदर तरीके से चिपका लिया और बहुत ही गजब का डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया। बस उन पर मैंने वो फ़ोटोज़ चिपका दिए और देखते ही देखते बहुत सुंदर फ़ोटो फ्रेम बन करके तैयार हो गया। दोस्तों, पर्यावरण को बचाने के लिए हम सभी की ज़िम्मेदारी बनती है। तो क्यों ना हम एक बार यूज़ किए चीज़ों को दोबारा यूज़ किया करें, जिससे हमारे पैसे भी बचे और हमें एक नया आइटम बन के तैयार मिल जाएगा और हमारे आसपास गंदगी भी नहीं फैलेगी। इस तरीके से मैंने प्लास्टिक पॉलीथीन, बोटल्स, न्यूज़पेपर्स इत्यादि के वीडियोस बनाए हैं, जिन्हें आप मेरे channel AllinOneAnanya पर देख सकते हैं और अपने घर के लिए नए आइटम बना सकते हैं। इसके लिए आप लाइक करिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।